नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा reasoning के टॉप 5 क्वेश्चन दोस्तों जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों ये सारे प्रश्न सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे तो आपके पेपर में ये सब प्रश्न हमेशा देखने को मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों reasoning में जो सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और जिन प्रश्नों को दोस्तों आपको सॉल्व करने में ज्यादा टाइम लगता है उन प्रश्नों को इस वीडियो में शामिल किया हूँ। और दोस्तों इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में आपको बहुत ही आसान ट्रिक बताऊंगा, जिसकी सहायता से दोस्तों आप इन सभी प्रश्नों को बिना पेन उठाए सॉल्व करेंगे मात्र कुछ ही सेकंड में। तो आइए दोस्तों देखते हैं reasoning के टॉप 5 क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप के प्रश्न हमेशा परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और ये प्रश्न भी एग्जाम में कई बार रिपीट कर चुका है, यानी कि पूछा जा चुका है। प्रश्न पढ़िए, प्रश्न कह रहा है यदि आर से अभिप्राय भाग, क्यू से अभिप्राय गुणा, पी से अभिप्राय प्लस हो तो 18R9P2Q8, यानी देखिएगा यहाँ पे क्या है दोस्तों, 18R9P2Q8 is equal to क्या होगा, ये चीज पूछ रहा है। दोस्तों कभी भी आपके पेपर में इस टाइप क्वेश्चन है तो देखना आपको क्या है। देखिए यहाँ पे जो समीकरण दिया है, यानी जो आपका पूछ रहा है प्रश्न, ये दे रहा है ना 18R9P2Q8 is equal to क्या होगा, तो यहाँ पे सीधा सीधा लिखा है दोस्तों आर से अभिप्राय है भाग। जहां पे दोस्तों ये आर वाला सिंबल यहाँ पे जैसे आर दिख रहा है तो यहाँ पे हम क्या रखेंगे, भाग का सिंबल रखेंगे। और कह रहा है क्यू से अभिप्राय गुणा, तो यहाँ पे देखिए क्यू है ना, तो यहाँ पे क्या रख देंगे दोस्तों, गुणा रख देंगे। फिर कह रहा है पी से अभिप्राय प्लस, यानी कि यहाँ पे पी आपको दिख रहा है तो इसकी जगह पे क्या रखेंगे दोस्तों, प्लस। उसके बाद से ये किस रूल पे सॉल्व होता है, बोडमास रूल पे सॉल्व हो सकता है। ठीक है, तो इस टाइप का क्वेश्चन है तो ऐसे सॉल्व करना है। तो देखिए अब इसको हम सीधा सीधा लिख लेते हैं। देखिए 18 है तो हम लिख लेंगे 18 और आर की जगह हमें क्या रखना है दोस्तों, यहाँ पे देखिए आर की जगह क्या है, भाग, भाग का सिंबल है तो भाग रख लेंगे। फिर क्या है दोस्तों, उसके बाद 9 है तो 9 लिख लेंगे। ठीक है, उसके बाद क्या है दोस्तों, पी को क्या लिखा है दोस्तों, प्लस लिखा है, तो यहाँ पे फिर इसके बाद क्या लिखेंगे, पी की जगह पे प्लस लिख लेंगे। ठीक है, उसके बाद क्या है दोस्तों, 2 है तो 2 है ना, तो 2 यानी 2 है तो 2 लिख लेंगे। उसके बाद क्यू को क्या लिखा है दोस्तों, गुणा लिखा है, तो फिर लिख लेंगे दोस्तों गुणे। फिर क्या है दोस्तों, 8 है तो लिख लेंगे 8। ठीक है, बस इसी को सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इसको सॉल्व करने के लिए क्या किया जाता है दोस्तों, पहले भाग किया जाता है, उसके बाद गुणा किया जाता है, उसके बाद जोड़ा जाता है, उसके बाद घटाया जाता है, यानी कि इस टाइप से सॉल्व होता है बोडमास रूल पे। ठीक है, तो भाग करेंगे, 18 को 9 से भाग करेंगे तो कितने बार में जाएगा, 2 बार में, 9 दूना का 18, फिर कर लीजिए प्लस, और फिर क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे 2 गुणे 8, 2 गुणे 8, ऐसे क्या कर लिख सकते हैं कि नहीं, 2 गुणे 8। अब क्या करेंगे दोस्तों, इस वाले लाइन में, इस वाले लाइन में देखिए क्या करेंगे, इस वाले लाइन में आप करेंगे गुणा। ठीक है, इधर से देखिए गुणा, देखिए 2 प्लस 2 गुणा 8 क्या हो जाएगा दोस्तों, 16, और 16 में 2 जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 16 और 2 जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 18। तो इसको सॉल्व करने पर आंसर क्या आएगा दोस्तों, 18 आएगा। और 18 देखिए किस ऑप्शन में दिया है, तो देखेंगे ऑप्शन नंबर ए में दिया है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके पेपर में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। ज्यादा कुछ नहीं किया जाता है दोस्तों, जो यहाँ पे दिया रहता है वही चीज यहाँ पे करना है और बोर्ड मास रूल पे सॉल्व कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोडिंग डिकोडिंग से है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस प्रकार के हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिएगा दूसरा प्रश्न है, किसी कूट भाषा में कैरी CARRY को XZIIB ठीक है लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में ब्रिंग BRING को कैसे लिखा जाएगा। ये कूट भाषा जो कह रहे हैं ना, यानी कि कोडिंग किया गया है, कैरी को इस टाइप से लिखा गया है तो ब्रिंग को क्या लिखा जाएगा, ये चीज पूछ रहा है दोस्तों। ऐसे क्वेश्चन है तो क्या किया जाता है, कैसे सॉल्व किया जाता है। देखिए पहले तो हम देखेंगे जो कैरी वर्ड है यहाँ पे CARRY को XIIB कैसे लिखा है, ये चीज आपको पता करना है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा दोस्तों आप ध्यान लगाएंगे तो देखिए C को ये क्या लिखा है दोस्तों, X लिखा है, A को क्या लिखा है, Z लिखा है, R को क्या लिखा है, I, फिर R को क्या लिखा है, I, और Y को क्या लिखा है, B। तो अगर जो दोस्तों ये थोड़ा सा दिमाग लगाए तो ये विपरीत अक्षर लिखा है। कहने का मतलब है दोस्तों C आपका क्या, देखिए इधर से A B C dot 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 कहां तक जाएंगे दोस्तों, X Y Z ऐसे तक जाएंगे ना, Z तक। तो C देखिए इधर से ये तीसरा है ना, C की इधर से क्या है दोस्तों, तीसरा है, और इधर से Z की तरफ से तीसरा गिनने पे क्या आएगा दोस्तों, X आएगा, और C को क्या लिखा है, X लिखा है, यानी कि इसे विपरीत अक्षर कहते हैं, ठीक है। देखिएगा ये विपरीत अक्षर वाला जो है उसे लिख रहा है, ए पहले है ना दोस्तों, और इधर से ए पहले पे कौन है, जेड है, और ए को देखिए जेड लिखा है, ठीक है। ये इस प्रकार से लिखा है। जब ऐसे क्वेश्चन है दोस्तों विपरीत लिखे तो उसके लिए क्या किया जाता है, आपको विपरीत अक्षर तो सारे याद होने चाहिए, याद नहीं है तो क्या करेंगे दोस्तों, कुछ ही सेकंड लगता है, आप ऐसे लिख सकते हैं A B C D E, ठीक है, A B C D E dot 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 कहां तक लिखेंगे दोस्तों, यम तक लिखेंगे, फिर यन, ठीक है, ऐसे उल्टा लिखते आएंगे, यम एन हो गया, यम तक लिख के N O P Q R ऐसे लिखते आ जाएंगे, ठीक है। कहां तक दोस्तों, U V W X Y Z ऐसे लिखते आ जाएंगे। ये जो होते हैं ना ये विपरीत होने लगेंगे, ठीक है, ऐसे आप लिख देंगे तो विपरीत अक्षर मिलने लगेंगे, ठीक है। तो इसी प्रकार से दोस्तों ये आर का देखिए, सी का विपरीत क्या होता है दोस्तों, सी का एक्स होता है, ए का जेड होता है, आर का आई होता है, फिर आर का भी यहाँ पे आई, वाई का बी होता है। इसी प्रकार से दोस्तों हम क्या करेंगे, ब्रिंग के लिए लिखेंगे। बी का विपरीत क्या होगा दोस्तों, बी का, बी इधर से दूसरा है तो उधर से दूसरा कौन होता है, बी का विपरीत हो जाएगा दोस्तों आपका वाई, ठीक है, वाई हो जाएगा।
आर का विपरीत दोस्तों क्या होगा, आर का, आर देख लीजिए, आर ऊपर ही दिख रहा है तो आर का आई हो जाएगा, क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा। और फिर क्या है दोस्तों, आई है, आई का क्या होगा, जब आर का आई है तो आई का भी आर हो जाएगा, ठीक है, आर हो जाएगा। एन का क्या होगा दोस्तों, एन का एम होता है और जी का दोस्तों क्या होगा, जी का टी होता है, ठीक है। तो YIRMT, YIRMT इसका राइट आंसर होगा। YIRMT देखिए किस ऑप्शन में दिया है, तो देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में दिया है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके पेपर में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। ये विपरीत अक्षर वाले दोस्तों हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं, तो कंफ्यूज ना होइएगा, इस टाइप का क्वेश्चन है तो ऐसे ही सॉल्व कीजिएगा। चलिए देखिएगा अब अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी बहुत बार एग्जाम में रिपीट कर चुका है और इस प्रकार के प्रश्न आए तो कैसे सॉल्व किया जाता है ध्यान से देखिएगा। प्रश्न है, नीचे दी गई श्रृंखला में अगला संख्या क्या होगा। अगला संख्या पूछ रहा है, ठीक है। अगला संख्या मतलब यहाँ पे 1 2 3 5, उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह, यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह पे कौन सी संख्या होगी ये चीज पूछ रहा है। दोस्तों कभी भी श्रृंखला से रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो क्या करेंगे, श्रृंखला के संख्याओं को ध्यान से देखेंगे, श्रृंखला आगे कैसे चल रही है। कहने का मतलब है दोस्तों ये क्या हुआ है, 1 के बाद 2, 2 के बाद 3, 3 के बाद 5 और 5 के बाद क्या होगा, ठीक है। तो देखिए अगर जो दोस्तों इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाए तो 1 के बाद कितना जुड़ा है, 1 जुड़ा है, 2 के बाद क्या जुड़ा है, 1 जुड़ा है, फिर क्या जुड़ा है दोस्तों यहाँ पे 3 के बाद 2 जुड़ा है, ठीक है, 3 के बाद 5। तो यहाँ पे आपको कोई सीक्वेंस नहीं मिल रहा होगा, 1 1 2 ऐसे कोई सीक्वेंस नहीं मिल रहा है। जब ऐसे नजर ना आए तब देखिएगा क्या करते हैं। देखिएगा आसान क्वेश्चन है लेकिन हमेशा पूछा जाता है, ज्यादातर स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। देखिए हम क्या करेंगे दोस्तों, पहले दो संख्याओं को जोड़ेंगे, 1 2 जोड़ेंगे तो दोस्तों क्या आ जाएगा, 3, यानी देखिए ये वाला संख्या आ गया, ठीक है। फिर क्या हुआ दोस्तों, फिर आखिरी के ये दो संख्याओं को जोड़ेंगे, 2 और 3 जोड़ेंगे, 2 और 3 जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 5, तो 5 देखिए यहाँ पे आ गया, ठीक है। फिर क्या करेंगे दोस्तों, 3 और 5 जोड़ेंगे, 3 और 5 जोड़ेंगे तो क्या होगा, 8। तो यहाँ पे भरा जाने वाला संख्या क्या होगा दोस्तों, 8 होगा, 8। 8 किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी में। आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी अच्छे से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस दो संख्याओं को जोड़ना है, 1 2 3, फिर 2 3 5, फिर 3 5 8, ठीक है, 8 इसका सही आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन है तो ऐसे सॉल्व कीजिएगा। दोस्तों आपसे एक चीज और बता दूं दोस्तों, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करिए। जो चौथा पांचवा क्वेश्चन होता है वो भी इंपॉर्टेंट होता है। लास्ट में मैं काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को शामिल करता हूं और लास्ट तक ज्यादातर स्टूडेंट नहीं देखते, तो लास्ट तक जरूर देखा करिए। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दोस्तों देखिएगा। अगला क्वेश्चन देखने से पहले जो नए स्टूडेंट है दोस्तों उनके लिए बता दूं दोस्तों, ये पंचम पब्लिशर की ई बुक है, आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है।
चाहे आप दोस्तों रेलवे की एग्जाम देंगे, SSC की एग्जाम देंगे, या अगर आप कोई सा भी दोस्तों गवर्नमेंट एग्जाम देंगे, क्योंकि दोस्तों इस ई बुक में उन प्रश्नों को शामिल किया गया है जो प्रश्न आपके बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जो प्रश्न हमेशा परीक्षाओं में रिपीट होते हैं। दोस्तों इस ई बुक में आपको 10 प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा प्लस 10 वन लाइनर सेट मिल जाएगा। वन लाइनर सेट कहने का मतलब है एक लाइन में क्वेश्चन, दूसरे लाइन में आंसर। इससे क्या होगा दोस्तों, आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन को प्रिपेयर कर लेंगे। दोस्तों आपके एग्जाम में 1 से 2 दिन का भी टाइम रहेगा, तो इसी बुक को लेकर आप जरूर पढ़ लीजिएगा, आपके एग्जाम में काफी हेल्प मिलेगी, क्योंकि दोस्तों इसमें साइंस, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट प्रश्न शामिल किए गए हैं। दोस्तों Pancham Publisher इसकी कीमत 150 रुपए रखी थी, लेकिन मेरे कहने दोस्तों ये बुक आपको मात्र 25 रुपए मिल जाएगी। इस ई बुक को दोस्तों आप ले कहां सकते हैं, तो दोस्तों इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, उस लिंक पर आप क्लिक करके दोस्तों इस ई बुक को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ई बुक है। इसमें हमेशा प्रश्न जो पूछे जाते हैं उन वही शामिल किए गए हैं। दोस्तों जो बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं वो प्रश्न इसमें शामिल है, इसलिए इस ई बुक को आप जरूर पढ़िएगा लेके एक बार। और अगर जो आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से दोस्तों किसी प्रकार की समस्या होती है तो दोस्तों Pancham Publisher का कस्टमर केयर नंबर दिया गया है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। इस ई बुक को दोस्तों मैं खुद देखा हूं, इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट दिए गए हैं, जो बार बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले इस ई बुक को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों अगला क्वेश्चन है चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बहुत बार एग्जाम में रिपीट कर चुका है और इस प्रकार के हमेशा दोस्तों प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखिएगा प्रश्न पढ़िएगा ध्यान से। प्रश्न कह रहे हैं धूम्रपान करने वाले यानी स्मोकर्स, फिर कह रहा है वकील और धूम्रपान नहीं करने वाले यानी नॉन स्मोकर्स के लिए सही वेन आरेख बताएं। वेन डायग्राम बनाना है किसके बीच दोस्तों, देखिएगा कौन कौन है, एक धूम्रपान करने वाले हैं और वकील है और फिर एक धूम्रपान नहीं करने वाले हैं। ये तीन लोगों के बीच क्या करना है दोस्तों, वेन डायग्राम बनाना है। तो देखिए बस दोस्तों आपको पहले भी बताया और फिर से बता रहा हूं, वेन डायग्राम से रिलेटेड आपके एग्जाम में कभी भी क्वेश्चन आएगा तो आप क्या करेंगे, जो शब्द दिया रहेगा, जिस शब्दों पे दोस्तों आपको वेन डायग्राम बनाना है, जैसे इसमें धूम्रपान करने वाले लोग दिया है, वकील दिया है, धूम्रपान नहीं करने वाले लोग, ये तीन लोग दिए गए हैं। इन्हीं तीनों लोगों पे क्या करना है दोस्तों, आपको शब्दों पे विचार करना है कि ये एक दूसरे से कैसे संबंधित हैं। बस इस चीज का पता लगा लेंगे तो इस टाइप के क्वेश्चन को आप सॉल्व भी कर लेंगे। ठीक है, तो देखिए कैसे इसको हम पता लगाएंगे ये क्या है क्या है। ठीक है, कैसे सोचेंगे, सोचना है आपको धूम्रपान करने वाले लोग कौन होते हैं, वकील कौन होता है, धूम्रपान नहीं करने वाले लोग कौन होते हैं। ठीक है, तो देखिए अब आपके दिमाग में थोड़ा सा ये चीज आना चाहिए, वकील कौन होते हैं। देखिए वकील में दोस्तों कुछ वकील धूम्रपान करते हैं तथा कुछ वकील धूम्रपान नहीं भी करते हैं। ठीक है, तो देखिए यहां पे हम क्या कर लेंगे, वकील को समझ लीजिए ये कॉमन हो गया, और इसमें क्या हो जाएंगे वकील में दोस्तों कुछ धूम्रपान करते हैं और कुछ धूम्रपान नहीं करते हैं। इसका वेन डायग्राम इस टाइप से बनेगा। ठीक है, समझिएगा, धूम्रपान करने वाले लोग आ जाएंगे और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, धूम्रपान नहीं करने वाले लोग, यानी इसका वेन डायग्राम इस टाइप से बनेगा। समझिएगा, एक बार और समझाता हूं। देखिए वकील का एक सर्कल बना लेंगे, वकील में कुछ वकील क्या हो जाएंगे यानी कि धूम्रपान करने वाले हो जाएंगे और कुछ वकील हो जाएंगे धूम्रपान नहीं करने वाले। तो इसका वेन डायग्राम दोस्तों इस टाइप से बनेगा। देखिए इस टाइप से किस ऑप्शन में दिया गया है, तो देखेंगे ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी अच्छे से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। देखिए बस इसमें ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस आपको क्या करना है दोस्तों, जो भी शब्द दिया रहे कभी भी पूछे वेन डायग्राम, उन्हीं शब्दों पे विचार करके आप सॉल्व कर लेंगे और आपका सही आंसर हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं इस प्रश्न को दोस्तों आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अगला क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों आपको बता दूं, दोस्तों आपको क्वेश्चन अच्छे लगते हैं तो वीडियो को आप लाइक भी किया करिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर भी किया करिए और जो नए दोस्त है वो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाए और बगल में बेल आइकन का सिंबल बनता है, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर ले ताकि आपको डेली सारे वीडियोज की नोटिफिकेशन मिले। दोस्तों डेली मैं 8 PM पे वीडियो आपको देता हूँ, ये टाइम तो आपको याद रहेगा, 8 PM पे डेली आप वीडियो देखिए, क्योंकि दोस्तों मैं उन्हीं प्रश्नों को कराता हूं जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन होते हैं, जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों आप डेली 8 PM पे जरूर देखा करिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन कैलेंडर से है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है, देखिएगा। और ये रेलवे GROUP D में लगभग 6 से 7 बार क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है पिछले साल, ठीक है। तो इसलिए देखिए इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन कह रहा है 11 अक्टूबर 2018 को गुरुवार था, तो 23 फरवरी 2019 को कौन सा दिन होगा, ये चीज पूछ रहा है। 2018 का ये GROUP D में क्वेश्चन ये पूछा गया है, ठीक है। तो देखिएगा इसको कैसे सॉल्व करेंगे। जब दोस्तों ऐसे क्वेश्चन है तो इसके लिए दोस्तों क्या किया जाता है, पेन उठाने की भी जरूरत नहीं, बिना पेन उठाए ये प्रश्न सॉल्व होता है। आपको करना क्या है, क्वेश्चन को थोड़ा सा समझना है। समझिए क्वेश्चन कह रहा है 11 अक्टूबर 2018 को गुरुवार यानी कि बृहस्पतिवार था, तो 23 फरवरी 2019 को कौन सा दिन होगा, ये चीज कह रहे हैं। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन है तो आपको करना क्या है, यहां से 11 अक्टूबर, देखिएगा 11 अक्टूबर 2018 से 23 फरवरी 2019 तक कितने दिन इसके बीच में होंगे, ये चीज क्या करेंगे दोस्तों, यानी कि यहां तक कितने दिन होंगे बीच में, कहने का मतलब है 11 अक्टूबर से लेके दोस्तों यहां से 23 फरवरी तक कितना दिन होगा, ये चीज आपको निकालना है, ठीक है। कितना दिन होगा 23 फरवरी तक, 11 अक्टूबर को छोड़ देना है, फिर उसके बाद देखना है कितना दिन है, ठीक है। 23 फरवरी तक इसके बीच के यानी कि दिन निकालना है, ठीक है। गैप निकाल लेंगे कितना दिन है, उसको 7 से भाग दे देंगे, जो उसका शेष बचेगा दोस्तों वही गुरुवार में जोड़ देंगे और आंसर आ जाएगा। तो देखिए हम आपको बता रहे हैं कैसे आपको सॉल्व करना है। देखिए 11 अक्टूबर से कह रहा है तो अक्टूबर में बचा दिन कितना होगा दोस्तों, पहले तो आपको पता होना चाहिए अक्टूबर कितने दिन का होता है दोस्तों। अक्टूबर 31 दिन का महीना होता है। कितने दिन का महीना होता है? 31 दिन का। और इस 11 अक्टूबर से पूछ रहा है तो 11 इसमें से 31 में से घटा देंगे तो बचेगा कितना दिन दोस्तों, इसमें 20 दिन बचेगा। क्लियर है, 20 दिन बचेगा अक्टूबर। नवंबर कितने दिन का होता है दोस्तों? 30 दिन का, इसमें बचा, इसमें 30 दिन हो गया। दिसंबर दोस्तों कितने दिन का होता है? दिसंबर होता है 31 का, 31 दिन हो गया। जनवरी दोस्तों कितने दिन का होता है? 31 का, ठीक है। अब फरवरी कितने दिन का होता है? तो फरवरी में पूरा दिन नहीं, 23 फरवरी को पूछ रहा है, तो इसमें क्या करेंगे दोस्तों, 23 जोड़ लेंगे। ये चीज क्लियर है, ये चीज क्लियर हो गया होगा, इतना दिन इसमें आ रहा है, ठीक है। अब इसी को क्या करेंगे दोस्तों, जोड़ेंगे।
20 और 30 जोड़ेंगे 50 हो जाएगा, और 50 में दोस्तों 31 जोड़ेंगे 81 हो जाएगा, और 81 में दोस्तों क्या करेंगे, 81 में 31 जोड़ेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, 112 हो जाएगा। 112 में दोस्तों 23 जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 135 हो जाएगा। टोटल कितने दिन आया दोस्तों, 135 दिन। कितना दिन टोटल आया है, 135 दिन। अब ये जो दिन आया ना दोस्तों, ये पूरे सारे दिन ही निकाल लेंगे कितने दिन है, ठीक है। 135 को क्या करेंगे दोस्तों, 7 से भाग करेंगे, 7 से भाग करिए तो 7 एकम 7 हो जाएगा, 7 6 13 हो जाएगा, फिर क्या हो जाएगा 65, तो फिर 7 9 क्या हो जाएगा दोस्तों, 63 हो जाएगा, ठीक है। 65 में से 63 घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, 2। शेष क्या बचा दोस्तों, 2। शेष क्या बचा, 2 बचा, ठीक है। यही 2 बचा, इसको हम क्या करेंगे दोस्तों, गुरुवार में जोड़ देंगे, यानी बृहस्पतिवार में 2 दिन जोड़ेंगे, ठीक है। तो गुरुवार के बाद क्या आएगा, शुक्रवार, दूसरा दिन क्या हो जाएगा, शनिवार। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, यानी 23 फरवरी 2019 को कौन सा दिन होगा, शनिवार। शनिवार किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर बी में। आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगर जो दोस्तों शेष कुछ भी नहीं आता, 0 आता, तो क्या होता दोस्तों, गुरुवार होता। ये चीज क्लियर रखिएगा। देखिए यहां से लेके दोस्तों यहां तक कितने दिन टोटल आया दोस्तों, अभी मैंने आपको निकाल के दिखाया। देखिए ये ओरल आप कर सकते हैं, इस प्रश्न को आपको समझाने के लिए मैं इतना लिखा हूं, ये बिना पेन उठाए भी सॉल्व होता है, ठीक है। कुछ नहीं करना है, इसके बीच का दिन निकालना है। टोटल दिन कितना आया दोस्तों, 135 दिन आया। 135 को दोस्तों आप क्या करेंगे, 135 को दोस्तों 7 से भाग करेंगे। 7 से क्यों भाग करते हैं, क्योंकि प्रत्येक सप्ताह यानी सप्ताह के बाद फिर वही दिन रिपीट होने लगता है, इसलिए 7 से भाग करेंगे। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, 7 एकम 7 हो जाएगा, 13 में से 7 जा 6, हाँ ठीक है, इतना हो गया। फिर 65, फिर क्या हो जाएगा दोस्तों, 7 9 63, ये क्या हो जाएगा दोस्तों, 63 हो जाएगा। और 65 में से दोस्तों 63 घटाएंगे, 65 में से दोस्तों 63 घटाएंगे तो क्या होगा, 2। ये जो 2 आया ना दोस्तों, ये जो 2 आया, इसी 2 को क्या करेंगे, गुरुवार में जोड़ देंगे। जो शेष आता है उसी को गुरुवार में जोड़ देते हैं। अगर जो यहाँ 2 की जगह 0 आता है दोस्तों तो क्या होता है, 0 जोड़ देते हैं, यानी कि गुरुवार ही होता है, ठीक है। तो 2 दिन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा गुरुवार में दोस्तों, यानी शनिवार हो जाएगा। शनिवार इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। दोस्तों इसमें और भी क्वेश्चन है, उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में करा दूंगा। अगर दोस्तों आपको रीजनिंग के किसी और चैप्टर में प्रॉब्लम है तो उस चैप्टर का नाम भी नीचे आप कमेंट कर दीजिएगा, वो भी चैप्टर मैं बहुत जल्द कंप्लीट करा दूंगा। दोस्तों अगर आप मैथ में वीक है, मैथ बेसिक से जीरो लेवल से Chapter Wise दोस्तों मैथ पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए एक चैनल बनाया हूं जिसका लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। दोस्तों आप उस चैनल पर जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जहां पर दोस्तों मैं मैथ बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूँ और Chapter Wise पढ़ा रहा हूँ। कुछ दिनों में दोस्तों मैथ की जब सारी चैप्टर वहां समाप्त हो जाएंगी दोस्तों आप भी मैथ के प्रश्नों को सेकंडों में सॉल्व करने लगेंगे, वो भी बिना पेन उठाए। तो मैथ में आपको थोड़ी सी भी दोस्तों प्रॉब्लम होती है तो उस चैनल पर जरूर जाए, जिसका लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। और ये सब दोस्तों आपको क्वेश्चन अच्छे लगे, समझ में आए तो इस वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप, उस ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। और जो दोस्त इस चैनल पर नए हैं, जिनको दोस्तों हमारे वीडियोज की डेली नोटिफिकेशन नहीं मिलती, नीचे दोस्तों रेड कलर का इस टाइप से सब्सक्राइब लिखा हुआ दोस्तों, यहाँ पे क्लिक करके चैनल के साथ जुड़ जाइए और बगल में दोस्तों बेल आइकन का सिंबल बनेगा, दोस्तों नोटिफिकेशन बेल आइकन होता है, इसे प्रेस करके ऑन कर लेंगे तो इस टाइप से दिखने लगेगा। दोस्तों ये इस टाइप से जब दिखेगा तो आपको डेली सारे वीडियोज की नोटिफिकेशन यानी आप तक मैसेज जाएगा। तो दोस्तों सब्सक्राइब और बेल आइकन पे प्रेस जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।